हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बहुत ही सुंदर design बनाना सिखाऊंगी और इसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, नेक में, बाजू में और घेरे में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने ये पेस्टिंग ली है, ठीक है। ये design भी ड्रॉ कर रखा है, कुछ इस तरीके से ड्रॉ करते हैं, लेकिन मैं आपको नया तरीका बताऊंगी। तो ये देखिए दो इंच का हमने निशान लगाया और इस तरीके से हमने पेस्टिंग को फोल्ड कर लिया है। अब दूसरी फोल्ड हम इस तरीके से लगाएंगे, फिर तीसरी फोल्ड हम इस तरीके से लगाएंगे, ठीक है। तो हमने इस तरीके से जितनी लंबी हमें पट्टी चाहिए उतनी लंबी हमने पट्टी कट कर लेनी है और दो इंच का मार्क करते हुए इस तरीके से हमने इसको फोल्ड कर लेना है। अब एक एक फोल्ड और करेंगे एक इंच का, तो इस तरीके से हमने इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। तो जो एक्स्ट्रा हमारा जो बचा हुआ है पेस्टिंग उसको हम कट कर देंगे। तो इस तरीके से हमने पहले दो इंच का फोल्ड करना है और एंड में हमने एक इंच का फोल्ड कर देना है। चाहे तो आप इस तरीके से design बना सकते हैं, अगर इस तरीके से औखा मतलब टफ लगता है तो आप ये तरीका बहुत ही आसान है, इस तरीके से आप design को बना लें। तो हमारी जो बंद वाली साइड है हम इस तरफ रखेंगे और खुली वाली साइड हम दूसरी तरफ रखेंगे। मतलब हमारे जो इसमें दो तरह के design कट के सामने आएंगे और दोनों ही हमारे यूज़ में होंगे, ठीक है। कोई भी हमारा वेस्ट नहीं जाएगा। तो बंद साइड हमारी इस तरफ है, ये देखिए, और खुली साइड हमने लेफ़्ट हैंड की तरफ रखनी है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसको इस तरीके से निशान लगा लेना है, ठीक है। ऐसे निशान लगाते हुए ये देखिए निशान मैंने लगा लिया है। अब इसकी हम cutting कर देंगे यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। इस तरीके से cutting कर देंगे। और ये देखिए मैंने cutting कर दिया है और cutting करने के बाद कुछ इस तरीके से हमारा design बन के आया है, ठीक है। एक design तो हमारा ये हो गया। अब जो हमारा दूसरी साइड का design था, खुली खुले वाले हिस्से की तरफ design था, और ये हमारा बन के तैयार मतलब सामने आया है, ठीक है। तो दो ये दो design हमारे बन के रेडी हो गए हैं। इनको आप, ये हमारा जो ये वाला design है बर्फ़ी वाला, इसको आप नेक में लगा सकते हैं। और ये वाला जो design है तिकोन शेप में, इसको आप प्लाजो में और बाजू में कहीं में भी लगा सकते हैं और कुर्ती के घेरे में भी लगा सकते हैं, ठीक है। आप यूज़ करना, जहाँ भी आप यूज़ करना चाहें इनको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसान तरीके से इन design को कट कर सकते हैं, ठीक है। अब जो चिपकन वाली साइड है उस तरफ हम रखते हुए प्रेस से इनको हम आ, मतलब पेस्ट कर लेंगे। तो ठीक है, इस तरीके से ये देखिए मैंने पेस्ट भी कर लिया है इनको प्रेस से, और हम cutting कर लेंगे। जितना कपड़ा हमें चाहिए उतना मार्जिन रखते हुए हम इसकी cutting कर लेंगे और बीच सेंटर से भी इसको कट लगा देंगे, ठीक है।
तो ये देखिए हमने दोनों साइडों से कट लगा दिए हैं, ठीक है। अब हमने इसको फैब्रिक ग्लू जो आती है उससे हमने, ये देखिए ये फैब्रिक ग्लू आती है मार्केट में, और इससे हम इस कपड़े को चिपकाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने ग्लू को लगाना है पेस्टिंग के ऊपर, और ये बहुत ही फिनिशिंग से ये design बन के आता है। अगर चाहें तो हम इसको सिलाई से भी स्टिच कर सकते हैं, लेकिन ना फिर इसमें ना फिनिशिंग नहीं आएगी, तो इसलिए हम ग्लू से इसको फिक्स कर लेंगे। तो जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी हम कट कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से हमने कट कर देना है। अब हमने इसको जैसे थोड़ी ग्लू सूख जाती है तो इस तरीके से हम इसको फोल्ड कर देंगे, ठीक है। ऐसे फोल्ड करते जाएंगे और हमारा जो design है बनके बहुत अच्छे से सामने आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने सारा जो design है उसको हमने फोल्ड कर लेना है। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन अच्छे से फोल्ड हो जाता है। इस तरीके से आप इसको फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए एक साइड मैंने फोल्ड कर दी है, अब हमने दूसरी साइड भी इस तरीके से फोल्ड कर देनी है, ठीक है। तो इसमें मैंने बताया कि आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन अच्छे से फोल्ड हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है। और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि कोई भी वीडियो मैं डालूँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे, ठीक है। तो ये देखिए फ्रेंड्स दोनों design मैंने ग्लू के साथ इसको चिपका लिया है। अब ये वाला बर्फ़ी वाला जो design है इसको हम नेक के फ्रंट में लगाएंगे, तो वो कैसे लगाएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। और ये वाले design को हम बाजू पे लगाएंगे, ठीक है। तो आप मेरी वीडियो में एंड तक बने रहिए, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये जो, जो बेबी का हमने टॉप लिया है, ऊपर वाला हिस्सा है, उसके फ्रंट नेक में हम इसको लगाएंगे design को, ठीक है। तो इसका हमने जो फ्रंट साइड है उसका हमने सेंटर बना लेना है और इसको हमने इस तरीके से सेंटर में स्टिच कर देना है, ठीक है। तो रफ स्टिच कर देंगे, बाद, बाद में इस सिलाई को खोल देंगे। तो ये हमने इसको स्टिच कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे आप तो यहाँ तो कोई पाइपिंग लगा सकते हैं या फिर कोई भी लेस लगा सकते हैं। तो इसमें मैंने समोसा लेस लगाई है, तो इस तरीके से आपने इसमें समोसा लेस लगा लेनी है अगर आप की मर्ज़ी है तो, नहीं तो आप इसी ऐसे भी इस design को लगा सकते हैं। तो एक साइड में मैंने लगा दिया है, अब दूसरी साइड में भी हम इसको लगा देंगे समोसा लेस को। तो ये देखिए ये design मेरा बनके तैयार हो गया है। और नेक की भी पट्टी मैंने और ये पट्टी कट करके और नेक में भी लगा दी है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा जो फ्रंट साइड है वो तैयार हो गई है। और यहाँ पे आप बर्फ़ी में यहाँ पे आप बटन भी लगा सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है।
ठीक है, अभी हमारी रह गई ये वाला डिज़ाइन और इसको हम या तो आप प्लाजो में भी लगा सकते हैं, जितनी पट्टी आप लंबी कट करना चाहें उतनी लंबी रख के इसी तरीके से आप इसको कट कर लें। अब मैं तो इसमें आपको बाजू में लगा करके बताऊंगी। तो इस तरीके से आपने बाजू की जो उल्टी साइड है वो ऊपर की तरफ रखनी है और सीधी साइड है जो नीचे की तरफ रखनी है। ये तो प्लेन कपड़ा है, इसमें नहीं समझ आ रहा, लेकिन आप जो कलरफुल कपड़ा होता है जिसमें उल्टा सीधा पता चले तो उस हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ कि उल्टी साइड आपने ऊपर रखनी है और सीधी साइड आपने नीचे रखनी है, ताकि आप पट्टी को पलटाएं और हमारी जो ये पट्टी है सीधी साइड की तरफ आ जाए। अगर आप इसमें पाइपिंग दिखाना चाहते हैं तो पाइपिंग दिखा लें, नहीं तो आप इसी तरीके से आप सिलाई लगा सकते हैं। तो इसमें मैं पाइपिंग दिखाऊंगी, तो थोड़ा सा हम पट्टी को अंदर की तरफ करते हुए इस तरीके से हम पाइपिंग को दिखाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से हमारी जो पाइपिंग है वो भी दिख जाएगी और बड़ी फिनिशिंग से आपकी पाइपिंग नज़र आएगी। और ये देखिए मैंने पाइपिंग दिखा दी है, कितनी अच्छी लग रही है। अब यहाँ पे आपने डिज़ाइन के ऊपर इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है और आपका डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बाजू में भी मैंने लगा दी है और नेक भी पट्टी में भी लगा दी है। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करिए और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.